हेलो व्यूअर्स, मैं हूं Kaushal Sharma. आपका स्वागत है Kaushal Sharma के इस यूट्यूब चैनल पर। व्यूअर्स, आज का वीडियो है कि आप अपने Bank Account में कितने पैसे नगद के रूप में रख सकते हैं और इसके अलावा कितने रुपए तक का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं आप एक वित्त वर्ष में। इसे लेकर ज़्यादातर लोग अक्सर कन्फ्यूजन में रहते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे कि Bank Account में ज़्यादा पैसा रखने से क्या फ़ायदा या नुकसान होते हैं, बैंक में पैसे रखने को लेकर ऐसे क्या नियम हैं जो आपको जानना बेहद ज़रूरी है और आपके लिए फ़ायदेमंद भी है, जिससे आपको इंकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से कोई नोटिस ना आ जाए। तो आइए जान लेते हैं इसको हम विस्तार से। तो व्यूअर्स, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कितने तरह के अकाउंट बैंक में होते हैं जिसमें हम पैसे रख सकते हैं। तो व्यूअर्स, बैंक में दो तरह के अकाउंट होते हैं जिनमें हम पैसे रख सकते हैं। एक तो होता है सेविंग अकाउंट और दूसरा होता है करंट अकाउंट। जनरली जो हम लोग अकाउंट ओपन करवाते हैं वो सेविंग अकाउंट ओपन करवाते हैं, जबकि बिजनेस या बड़े लेन देन के लिए हमें करंट अकाउंट खुलवाना पड़ता है। इन अकाउंट में मेन अंतर यह होता है कि जो सेविंग अकाउंट होता है उसमें जो भी पैसा हम जमा करते हैं उस पर बैंक हमको ब्याज देता है, जबकि करंट अकाउंट में जमा पैसे पर बैंक हमको कोई भी ब्याज नहीं देता है। अब व्यूअर्स, हम बात करते हैं कि सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट में हम कितना रुपए तक जमा कर सकते हैं जिससे कि हमें इंकम टैक्स की तरफ से कोई नोटिस नहीं मिले। तो व्यूअर्स, सबसे पहले बात करते हैं सेविंग अकाउंट की, क्योंकि ज़्यादातर लोगों का बैंक में सेविंग अकाउंट ही होता है। तो आपको हम बताना चाहेंगे कि आप अपने अकाउंट में मैक्सिमम पैसा तो चाहे जितना भी रख सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं है। जैसे मान लो आप हर साल 3 या 4 लाख रुपए का सेविंग करते हैं, तो इस तरह से 10 साल बाद आपका बैलेंस हो गया चालीस, चालीस लाख रुपए का। तो क्या इंकम टैक्स विभाग से कोई आपको नोटिस आ सकता है? तो व्यूअर्स, हम आपको बता दें, ऐसी स्थिति में आपको कोई भी नोटिस या परेशानी इंकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से नहीं होगी, क्योंकि ये जो पैसा है वो एक वित्त वर्ष में आपने इकट्ठा नहीं किया है, इसको आपने थोड़ा-थोड़ा करके अपने अकाउंट में इकट्ठा किया है। लेकिन इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कैश ट्रांजैक्शन की एक लिमिट को सेट किया है कि अगर आप सेविंग अकाउंट में साल भर में यानी एक वित्त वर्ष में कोई भी व्यक्ति अपने सेविंग अकाउंट में 10 लाख या उससे ज़्यादा का कैश जमा करता है या निकालता है, जी हाँ व्यूअर्स, वो पूरे साल में या फिर एक ही बार में 10 लाख रुपए कैश में जमा करता है या फिर कैश में निकालता है, तो फिर ऐसी स्थिति में इंकम टैक्स विभाग आपको नोटिस भेज सकता है या फिर इंक्वायरी कर सकता है कि ये जो पैसा है आपने कहाँ से कमाया है, यानी इस पैसे का इनकम ऑफ सोर्स क्या है। तो ऐसी स्थिति में आपको इनकम का प्रूफ देना होगा कि हमने ये पैसा यहाँ से कमाया है।
अगर आप ये साबित नहीं कर पाते हैं तो इंकम टैक्स विभाग आप पर कानूनी कार्रवाई तो करेगा ही, साथ ही उसके ऊपर आपसे 60% तक का टैक्स भी वसूलेगा। और अगर आपके पास एक से अधिक सेविंग अकाउंट है तो ये 10 लाख रुपए की लिमिट आपके सभी खातों को मिलाकर भी होगी, यानी आप 10 लाख या 10 लाख से अधिक का ट्रांजैक्शन सभी खातों को मिलाकर भी करते हो तो भी इंकम टैक्स विभाग आपको नोटिस भेज सकता है, सोर्स ऑफ इनकम की इंक्वायरी कर सकता है। तो व्यूअर्स, ये तो ही सेविंग अकाउंट के बारे में। अब हम जान लेते हैं करंट अकाउंट के बारे में कि करंट अकाउंट में कितने रुपए तक का लेन देन एक वित्त वर्ष में कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, करंट अकाउंट में भी एक लिमिट सेट हुई है। अगर आप एक फाइनेंशियल ईयर में 50 लाख या 50 लाख रुपए से अधिक का कैश करंट अकाउंट में जमा करते हैं या फिर कैश इससे निकालते हैं तो इंकम टैक्स विभाग आपको नोटिस भेज सकता है और आपसे इंक्वायरी कर सकता है कि ये जो पैसा है आपने कहाँ से कमाया है, इसका प्रूफ आपको दिखाना होगा, इनकम ऑफ सोर्स क्या है ये भी आपको बताना होगा। लेकिन व्यूअर्स, आपको एक बात बताना चाहता हूँ, बहुत से लोगों को इसकी जानकारी नहीं होती है कि इंकम टैक्स विभाग आपको कोई नोटिस भेज सकता है। तो कई सारे लोग क्या करते हैं कि वो अपने रिश्तेदार या फिर अपने दोस्त का पैसा अपने अकाउंट में जमा कर लेते हैं कि अभी आप जमा कर लो, बाद में ज़रूरत पड़ने पर हम ये पैसा आप हमको दे देना। तो ऐसी गलती आप कभी ना करें, क्योंकि ऐसा नहीं है कि इंकम टैक्स डिपार्टमेंट की ओर से ये नोटिस तुरंत मिल जाएगा। ये नोटिस आपको 1 साल, 2 साल या 3 साल बाद भी मिल सकता है। तो तब तक आप भूल जाओगे कि ये पैसा कहाँ से आया था, तब आपको जवाब देना भी मुश्किल हो जाएगा। तो हमें ये गलती कभी नहीं करनी चाहिए कि दूसरों का पैसा अपने अकाउंट में रखें। आप जो भी पैसा अपना कमा रहे हैं बस वही अपने खाते में जमा करें और उसका प्रूफ हमेशा अपने पास रखें। कभी भी इंकम टैक्स डिपार्टमेंट आपसे पूछ सकता है कि आपने जो भी पैसा जमा किया था उसे कहाँ से कमाया था, तो वो प्रूफ आपके पास हमेशा होना चाहिए। तो व्यूअर्स, ये थे ट्रांजैक्शन के नियम जिनको आप अनदेखा नहीं कर सकते। बाकी आप अपने अकाउंट में कितना भी बैलेंस रख सकते हैं। कुछ लोग समझते हैं कि बैंक में ज़्यादा पैसा रखने पर इंकम टैक्स वाले उन्हें नोटिस भेज देंगे, जबकि ऐसा कोई नियम है ही नहीं। आप जितना मर्जी चाहें उतना अपने बैंक अकाउंट में पैसा रख सकते हैं। लेकिन बैंक के डूबने या दिवालिया होने की स्थिति में नियम कहता है कि सरकार आपको 5 लाख रुपए देगी, यानी बैंक में 5 लाख रुपए तक की सुरक्षा की गारंटी सरकार की रहती है। अगर आपके बैंक अकाउंट में 5 लाख रुपए जमा है और संबंधित बैंक दिवालिया होता है तो आपके 5 लाख रुपए पूरी तरह सुरक्षित रहेंगे। तो इसी वजह से लोग सोचते हैं कि बैंक में 5 लाख रुपए से ज़्यादा नहीं रखने चाहिए, पर ऐसा नहीं है। आप जितनी मर्जी उतना कैश अपने अकाउंट में रख सकते हैं।
तो व्यूअर्स, आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। इसी तरह के और भी वीडियो आगे हम आपके लिए लाते रहेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, SHARE करें दूसरों के लिए, जिससे कि इसका नॉलेज दूसरों को मिले। अभी तक आपने हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो नीचे दिए गए SUBSCRIBE बटन को प्रेस कर लें बेल आइकन के साथ, जिससे जब भी हम नया वीडियो बनाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करेगा। और वीडियो से संबंधित कोई भी प्रश्न हो या कोई भी सुझाव हो तो हमें कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।